नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन Bansal, vastu कंसल्टेंट। आज फिर मैं आपके साथ एक नए विषय पर चर्चा करना चाहूँगा। आज का जो विषय है वो है South-West Zone, यानी नैऋत्य कोण। इस दिशा में क्या-क्या नहीं होना चाहिए, कुछ खास बातें आज मैं आपको अपनी इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहूँगा। South-West Zone, यहाँ पर क्या नहीं होना चाहिए। सबसे पहले तो यहाँ पर गहराई नहीं होनी चाहिए, किसी भी रूप में गहराई नहीं होनी चाहिए, नीचाई नहीं होनी चाहिए। क्या नहीं होनी चाहिए? नीचाई नहीं होनी चाहिए, क्योंकि South-West Zone हमेशा ही अर्थ एलिमेंट की जोन कही जाती है और यहाँ पर जब भी गहराई होती है, नीचाई होती है, तो उसका सीधा इफेक्ट घर के ओनर के ऊपर आता है। यहाँ पर आपने अंडरग्राउंड वाटर टैंक बनाया हुआ है तो वो भी आपके लिए हानिकारक रहेगा, हेल्थ इश्यूज आएंगे। सबमर्सिबल बोरवेल लगा हुआ है तो भी आपके यहाँ हेल्थ इश्यूज आएंगे। आपने South-West Zone में सेप्टिक टैंक बनाया हुआ है, क्या बनाया हुआ है, तो भी हेल्थ इश्यूज आने के कारण बनेंगे, फाइनेंस लॉस होने के कारण बनेंगे। South-West Zone में आपने स्विमिंग पूल स्विमिंग पूल बनाया हुआ है तो भी आपके लिए हानिकारक रहेगा, गलत रहेगा। South-West Zone में आपने फाउंटेन बनाया हुआ है, क्या बनाया हुआ है? फाउंटेन। फाउंटेन भी आपके लिए हानिकारक रहेगा, हेल्थ इश्यूज क्रिएट करेगा। यहाँ पर आपने गार्डन बनाया हुआ है, लॉन बनाया हुआ है, तो ये भी आपके लिए नुकसानदायक रहेगा। क्यों नुकसानदायक रहेगा, आप ध्यान से सुनिएगा। South-West Zone सॉलिड होनी चाहिए, यहाँ पे गहराई आ जाती है तो दिक्कत करती है, नीचाई आ जाती है तो भी दिक्कत करती है, क्योंकि ये एरिया हमेशा ही ऊंचा होना चाहिए। यहाँ पर पानी का अंडरग्राउंड टैंक बना देते हैं तो यहाँ पर कौन सा एलिमेंट आ जाता है? वाटर एलिमेंट आ जाता है, जल तत्व आ जाता है।
जिसके कारण ये परेशानी आती है। बोरवेल आ जाता है तो यहाँ पर गहराई बन जाती है, ये गहराई भी घर के ऑनर को परेशान करती है। सेप्टिक टैंक बन जाता है तो भी ये नुकसानदायक ही रहता है, क्योंकि ये भी अपने आप में एक गहराई का काम करता है। इसी के साथ साथ इसके अंदर गंदगी भी स्टोर होती है। स्विमिंग पूल बना दिया जाता है तो भी यहाँ पर पानी आ जाता है, वाटर एलिमेंट आ जाता है, जो कि वाटर एलिमेंट अर्थ एलिमेंट के लिए हमेशा ही नुकसानदायक रहता है और अर्थ एलिमेंट हमेशा ही वाटर एलिमेंट के लिए नुकसानदायक रहता है। ऐसे ही यहाँ पर आपने फाउंटेन लगा दिया और फाउंटेन आपका रूटीन में चलता है तो भी ये आपके लिए नुकसानदायक रहेगा। गार्डन बनाया हुआ है, लॉन बनाया हुआ है तो भी ये गलत रहेगा। क्यों गलत रहेगा, मेरी बात को समझने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि मैं हमेशा ही आपको बहुत अच्छी अच्छी बातें बताने की कोशिश करता हूँ अपनी वीडियो के माध्यम से, और जो मेरा अपना 24 सालों का अनुभव है वो अनुभव आपके साथ साझा करता रहता हूँ, शेयर करता रहता हूँ। देखिए, गार्डन लॉन बनाने के लिए मैंने क्यों मना किया। आप गार्डन बनाते हैं, लॉन बनाते हैं तो वहाँ पर आप घास भी लगाते हैं। जब घास लगाते हैं तो उसको रूटीन में हर रोज़, हर दूसरे दिन, तीसरे दिन पानी चाहिए होता है और वो एरिया हमेशा ही गीला हो जाता है, उसकी मिट्टी हमेशा ही नरम रहती है, गीली रहती है। और साउथ जोन में, South-West Zone में जब भी आ, सॉफ्ट अर्थ आ जाता है तो वो हमेशा ही दुखी करता है। किसको दुखी करता है? घर के ऑनर को दुखी करता है। ऑनर में घर के जो बड़े बुजुर्ग भी हो सकते हैं या ऑनर के में जो मुखिया, जो कमाने वाला है वो भी हो सकता है। मेल फीमेल, हस्बैंड वाइफ दोनों भी हो सकते हैं। जब भी इनमें से कोई भी चीज़ आपके South-West Zone में बनी हुई है तो उसका सीधा इफेक्ट आपके यहाँ आएगा। तो इसलिए मैंने आपको जो बताया है ये चीज़ें आपके यहाँ नहीं होनी चाहिए। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि साउथ वेस्ट में नहीं होनी चाहिए। आने वाले समय में, आने वाली नई वीडियो में हम उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। आज मैंने जो आपको बात बताई है, आपको मेरी बातें अच्छी लगी तो मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं वीडियो आपके लिए बनाता हूं, आप मेरी वीडियो देखते हैं, समझते हैं और अपने यहाँ बदलाव करते हैं तो आपको हमेशा ही अच्छे रिजल्ट जरूर मिलेंगे। आप अपनी किसी भी साइट के प्रति हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं, और आप अपनी किसी भी साइट का मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप भी बनवा सकते हैं। और आप अपने यहाँ पर साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो साइट विजिट के लिए भी इनवाइट कर सकते हैं। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर साढ़े तीन सौ प्लस वीडियो अपलोड की हुई है। आप मेरी वो सभी वीडियो भी देखकर अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।